जय श्री कृष्णा। प्रिय भक्तों, आज हम भक्ति मंदिर तक आ पहुँचे हैं। आप मेरे पीछे देख रहे हैं यह विशालकाय भक्ति मंदिर जो कि प्रतापगढ़ जिले के मनगढ़ में स्थित है। जिस तरह से इस मंदिर का नाम भक्ति मंदिर है, आप यहाँ पर आएंगे तो देखेंगे कि सच में इस मंदिर के अंदर आने से ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ पर भक्ति और प्रेम की धारा बह रही है। यह मंदिर, यह परिसर जगत गुरु कृपालु जी महाराज के द्वारा स्थापित किया हुआ मंदिर है। इसके बगल में ही एक आश्रम है। अब हम मंदिर की ओर प्रस्थान कर चुके थे। मंदिर के मुख्य द्वार में प्रवेश करते हुए हम आगे की ओर बढ़ते गए। आप इस वीडियो पर अंत तक बने रहिए, हम आपको मंदिर का संपूर्ण दर्शन कराएंगे और साथ ही साथ हम इस वीडियो में जगत गुरुत्तम कृपालु जी महाराज की संक्षिप्त जीवनी भी आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। मंदिर परिसर एवं मंदिर की साज सज्जा बहुत ही अनोखी है। तरह तरह के फूल पौधे लगाए हुए हैं। साथ ही मंदिर की नक्काशी भी बहुत ही अद्भुत है, जिसको देख करके आप बरबसी मंत्रमुग्ध हो जाएंगे, क्योंकि हमारे साथ भी ऐसा ही हुआ। जब हम भक्ति मंदिर पहुँचे तो वहाँ का दृश्य बहुत ही मनोरम था, क्योंकि जिस समय हम वहाँ पर पहुँचे थे मूसलाधार बारिश हो रही थी। उस बारिश के बाद भी हमारे अंदर एक उत्साह था कि आज हमें भक्ति दर्शन एवं पुण्य लाभ प्राप्त होने वाला है। जैसे ही बारिश थमी, हम भक्ति मंदिर के बाग की ओर निकल पड़े, क्योंकि दोपहर में ग्यारह बजे से लेकर के एक बजे तक मंदिर परिसर बंद रहता है, मंदिर का दर्शन बंद रहता है। तो हमें समय भी बिताना था, तो हम मंदिर के बाग की ओर निकल पड़े। वहां जा कर के देख रहे हैं तो अनेक जानवरों की मनमोहक मूर्तियां स्थापित की गई हैं, जो बरबस ही अपनी ओर आकर्षित करती हैं। दोपहर के दो घंटे के अंतराल के बाद पुनः दोपहर के एक बजे मंदिर का मुख्य द्वार श्रद्धालुओं के लिए खोल दिया जाता है और श्रद्धालु पुनः मंदिर के अंदर प्रवेश करके मंदिर में दर्शन हेतु अंदर की ओर जाने लगते हैं। यह मंदिर जगत गुरुत्तम कृपालु जी महाराज के द्वारा बनवाया हुआ मंदिर है, जो कि आप देख पा रहे हैं बहुत ही अद्भुत मंदिर है। इस मंदिर की स्थापना जगत गुरुत्तम कृपालु जी महाराज के द्वारा कराई गई थी। अब आपको यह भी संशय हो रहा होगा कि मैं बार-बार जगत गुरु जगत गुरुत्तम कृपालु जी महाराज की बात कर रहा हूँ, लेकिन ये हैं कौन, कौन थे, यह भी आपके मन में जिज्ञासा उत्पन्न हो रही होगी। तो इनके बारे में भी मैं आपको धीरे-धीरे क्रमशः मंदिर के वर्णन के साथ बताता चलता हूँ, आपको और भी आनंद की अनुभूति होगी। कृपालु जी महाराज का जन्म अक्टूबर 1922 में शरद पूर्णिमा की आधी रात को उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद के निकट प्रतापगढ़ जिले के मनगढ़ ग्राम में एक ब्राह्मण कुल में लालता प्रसाद त्रिपाठी जी के यहाँ हुआ था।
ब्राह्मणों ने उनका नाम राम कृपालु त्रिपाठी रखा। राम कृपालु त्रिपाठी ने गांव में ही मिडिल स्कूल से सातवीं तक कक्षा की पढ़ाई प्राप्त की। उसके पश्चात आगे की पढ़ाई के लिए वे महू मध्य प्रदेश चले गए। शिक्षा ग्रहण करने के दौरान सवालों को लेकर के हमेशा शिक्षकों से भिड़ने वाले राम कृपालु खेल कूद में भी रुचि रखते थे, खेल कूद में भी अव्वल थे। कृपालु जी महाराज ने कालांतर में साहित्याचार्य, आयुर्वेदाचार्य एवं व्याकरणाचार्य की उपाधि आश्चर्यजनक रूप से अल्पकाल में ही प्राप्त कर ली। उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ तहसील के निकट एक छोटे से ग्राम मनगढ़ में जब राम कृपाल त्रिपाठी जी का एक नन्हे बालक के रूप में जन्म हुआ होगा, तब शायद किसी ने ही सोचा होगा कि यह छोटा सा बालक एक दिन पूरे विश्व में कृपालु जी महाराज बनकर के चमकेंगे। अब हम मंदिर परिसर की ओर प्रवेश करने लगे। जैसे ही मंदिर परिसर की ओर जाने लगे तो वहाँ देख रहे हैं कि एक से बढ़कर के एक कृपालु जी महाराज से जुड़ी हुई झांकियाँ प्रस्तुत की गई हैं। वहाँ पर मनमोहक मूर्तियों के द्वारा कृपालु जी महाराज की जीवन को दर्शाया गया है। इस झांकी में आप देखें तो संत रूपी तारों के बीच में कृपालु जी महाराज अकेले सूरज की तरह चमक रहे हैं। दूसरी झांकी में देखें तो कृपालु जी महाराज अपने भक्तों को कुछ ज्ञान की बातें बता रहे हैं, जिन्हें भक्तगण आसानी से सुन रहे हैं, श्रद्धापूर्वक सुन रहे हैं। इस मूर्ति में आप देखें तो ऐसा लग रहा है कि मानो सिर्फ प्राण डालना बचा हुआ है। मंदिर परिसर में जहां पर ये सारी झांकियां लगाई गई हैं, वहां पर का छत यदि आप देखें तो आप देखते ही रह जाएंगे। हमारे साथ भी यही हुआ था। बहुत ही मनमोहक तरीके से इस छत को, इस सीलिंग को सजाया गया है। इस मूर्ति को देख करके ऐसा प्रतीत होता है कि मानो कृपालु जी महाराज के भक्तगण मधुर संगीत बजा रहे हैं और कृपालु जी महाराज स्वयं राधा कृष्ण की मधुर भक्ति भरी रस भरी भजन का रसास्वादन करा रहे हैं। बहुत ही मधुर झांकी, बहुत ही सुंदर झांकी। ऐसी झांकी देखने को अन्यत्र आपको कहीं नहीं मिलेगा जितने अच्छे से कृपालु जी महाराज के यहाँ देखने को मिला। अब हम आपको लेकर के चल रहे हैं भक्ति मंदिर के गर्भगृह की ओर। गर्भगृह में प्रभु श्री कृष्ण राधा के संग विराजित हैं। इस गर्भगृह की साज सज्जा यदि आप देखें तो आप मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। इस मंदिर के गर्भगृह को बड़े ही अद्भुत तरीके से सजाया गया है। आप मंदिर में प्रवेश करते ही कुछ देर के लिए चकाचौंध हो जाएंगे। आप मंदिर परिसर के गुंबद की ओर देखेंगे तो कांच का बना हुआ एक बहुत ही अनोखा, बहुत ही अद्भुत झूमर आपको दिखाई देगा, जो आप निहारते ही रह जाएंगे। इस झूमर के पश्चात आपकी नज़र पड़ेगी जगत गुरुत्तम कृपालु जी महाराज की प्रतिमा, माता सरस्वती की प्रतिमा। इसके पश्चात आप दर्शन करेंगे प्रभु श्री कृष्ण राधा के संग विराजित हैं। इसके पश्चात कृपालु जी महाराज के माता एवं पिताजी।
इस मंदिर की शोभा अवर्णनीय है। इस मंदिर का वर्णन कर पाना असंभव है। बहुत ही अद्भुत झूमर जिसे देख करके हम मंत्रमुग्ध हो गए थे। इस मंदिर की साज सज्जा देख करके हम मंत्रमुग्ध हो गए थे और हम पूरे विश्वास के साथ कह सकते हैं कि आप भी जब इस मंदिर के अंदर जाएंगे, प्रवेश करेंगे तो आप अवश्य ही मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। आइए अब हम आपको पुनः ऐसे जगह पर ले चलते हैं जहां पर कुछ झांकियां स्थापित की गई हैं, जिन झांकियों को यदि आप सामने से देखेंगे तो उन झांकियों को छोड़ करके आपको वापस आने की इच्छा बिल्कुल भी नहीं होगी। बहुत ही सुंदर सुंदर मूर्तियां यहाँ पर स्थापित की गई हैं। आप दर्शन कर पा रहे हैं, यहाँ पर प्रभु श्री राम माता सीता के साथ विराजित हैं। तत्पश्चात आप दर्शन कर रहे हैं कृष्ण और बलराम का। इसके पश्चात अभी आप जो दर्शन कर पा रहे हैं परम पूजनीय माता पद्मा जी, जो कि कृपालु जी महाराज की धर्म पत्नी, उनकी अर्धांगिनी हैं। इनके पश्चात पुनः आप कृपालु जी महाराज का दर्शन कर पा रहे हैं। इसके बाद हम चलते हैं आगे की ओर, जहां पर इस मंदिर के परिसर में ही भगवान श्री कृष्ण से जुड़ी हुई अनेक झांकियां प्रस्तुत की गई हैं। इन झांकियों के पास जब आप पहुंचेंगे तो आपको यहां पर से हटने की तनिक भी इच्छा नहीं होगी। यह झांकियां इतनी ही मनमोहक तरीके से बनाई गई हैं कि आप उन्हें छोड़ करके वहां से हिल नहीं पाएंगे। ऐसा लगेगा कि आप वहीं पर खड़े इन झांकियों को निहारते रहें। बहुत ही मनमोहक, बहुत ही आकर्षक झांकी आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर नन्हे से कृष्ण भगवान कुछ बदमाशी किए हैं, माता यशोदा उन्हें डांट रही हैं। इसके पश्चात आप आगे की ओर बढ़ें तो तरह तरह की झांकियां यहाँ पर भी कृष्ण जी बीच में बैठे हुए हैं, उनके आजू बाजू उनके अगल बगल बाल सखा बैठे हुए मस्ती कर रहे हैं। इस तरह की अद्भुत अद्भुत झांकियां आपको देखने को यहाँ पर मिलेंगी। आप यकीन मानिए, आपको यहाँ पर आने के बाद यहाँ से हिलने को, यहाँ से जाने की बिल्कुल भी इच्छा नहीं होगी। यहाँ पर आप जो झांकी देख रहे हैं, यहाँ पर तीन स्थानों का संगम बनाया गया है। पहले ब्रज, फिर मथुरा, फिर द्वारिका। अर्थात ब्रज, मथुरा और द्वारिका तीनों जगह भगवान श्री कृष्ण निवास किए थे और तीनों जगहों को संयुक्त करके यह झांकी तैयार की गई है। बहुत ही मनमोहक झांकी। हमें तो यहाँ से हिलने की इच्छा नहीं हो रही थी, यहाँ से वापस आने की इच्छा नहीं हो रही थी। हम तो भगवान श्री कृष्ण और राधा की भक्ति में तल्लीन हो गए थे, लेकिन व्यवस्था कि हमें आना पड़ा और आपके साथ भी वही व्यवस्था होगी। आपको भी वहाँ से आना तो पड़ेगा, लेकिन आपकी इच्छा वहाँ से आने की नहीं होगी। अभी आपके सामने जो झांकी दिखाई दे रही है, यह भगवान श्री कृष्ण की रासलीला की झांकी है। यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण गोपियों के साथ अपनी रासलीला में मग्न थे, क्योंकि उनके आगे पीछे ब्रज में बहुत सारी गोपियां भ्रमण करती रहती थीं।
बोलिए लाडली
गर्भगृह के दर्शन के पश्चात अब हम आपको मंदिर परिसर के अन्य स्थलों का भी, अन्य भागों का भी दर्शन कराते हैं, क्योंकि मंदिर का कपाट बंद हो चुका है। अब आपको मंदिर परिसर के अन्य क्षेत्रों का भी दर्शन एवं भ्रमण करना चाहिए, क्योंकि यदि आप यहाँ पर आए हैं तो इस दर्शन का पूर्ण रूप से लाभ उठाइए, इस समय का पूर्ण रूप से लाभ उठाइए। आइए पुनः चलते हैं कृपालु जी महाराज के जीवन की ओर। कृपालु जी महाराज अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद अपनी पत्नी पद्मा के साथ गृहस्थ जीवन की शुरुआत की और राधा कृष्ण की भक्ति में तल्लीन हो गए। भक्ति योग पर आधारित उनके प्रवचन सुनने भारी संख्या में श्रद्धालु पहुंचने लगे। फिर क्या था, उनकी ख्याति देश के अलावा विदेशों तक जा पहुंची। कृपालु जी महाराज का मत था कि यद्यपि ईश्वर की प्राप्ति के अनेक मार्ग हैं, लेकिन भक्ति ही सर्वश्रेष्ठ एवं सुलभ मार्ग है। श्री राम कृपालु त्रिपाठी जी अर्थात कृपालु जी महाराज का वैवाहिक जीवन पत्नी पद्मा के साथ प्रारंभ हो गया था। कृपालु जी महाराज के परिवार में दो बेटे क्रमशः घनश्याम एवं बालकृष्ण त्रिपाठी हैं। इनके अलावा तीन बेटियां भी हैं, विशाखा, श्यामा एवं कृष्णा त्रिपाठी। उन्होंने अर्थात कृपालु जी महाराज ने अपने दोनों बेटों की शादी कर दी, जो इस समय दिल्ली में रह करके उनके ट्रस्ट का सारा काम काज खुद संभालते हैं, जबकि उनकी तीनों बेटियों ने अपने पिता की राधा कृष्ण की भक्ति को देखते हुए विवाह करने से मना कर दिया। वे तीनों बेटियां अविवाहित रहीं और कृपालु जी महाराज की सेवा में जुट गईं। श्री राम कृपालु त्रिपाठी से कृपालु जी महाराज बने जगत गुरु बचपन से ही प्रतिभाशाली थे। वे किसी जगत गुरु के उत्तराधिकारी नहीं हैं, बल्कि अपनी प्रतिभा के बलबूते उन्होंने मूल रूप से जगत गुरु की यह उपाधि हासिल की। जगत गुरु श्री कृपालु जी महाराज वर्तमान काल में मूल जगत गुरु थे। भारत के इतिहास में इनके पहले लगभग तीन हजार सालों में चार और मौलिक जगत गुरु हो चुके थे, जो कि क्रमशः जगत गुरु श्री शंकराचार्य, जगत गुरु श्री निम्बार्काचार्य, जगत गुरु श्री रामानुजाचार्य, जगत गुरु श्री माधवाचार्य थे। इन सबके सिद्धांतों का समन्वय करने वाले जगत गुरु श्री कृपालु जी महाराज के वेदों, शास्त्रों, पुराणों तथा अन्य धर्म ग्रंथों के असीम अलौकिक अद्वितीय ज्ञान से परिपूर्ण संस्कृत में दिए गए प्रवचन को सुन करके काशी में स्थित 500 शास्त्र विद्वान आश्चर्यचकित रह गए। तब जाकर के 14 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को श्री कृपालु जी महाराज को जगत गुरु ही नहीं जगत गुरुत्तम की उपाधि से विभूषित किया गया। काशी के विद्वान किसी को आसानी से विद्वान स्वीकार नहीं करते, लेकिन इनके भगवत प्रतिभा और ज्ञान को देख करके सारे विद्वान इनके सामने नतमस्तक थे और यहीं से इन्हें कृपालु जी महाराज के नाम से जाना जाने लगा।
रात्रि के समय इस मंदिर की शोभा और भी बढ़ जाती है। यह जो आपके सामने एक गुंबद दिखाई दे रहा है, यह कोई आसान गुंबद नहीं है। जब हम इसके अंदर प्रवेश किए तो अंदर जाकर के पता चला कि यह एक सभागार है। यहाँ पर प्रवचन होते हैं और इस सभा कक्ष में, इस प्रवचन कक्ष में लगभग लगभग 2000 व्यक्ति एक साथ बैठ सकते हैं। इतना बड़ा यह सभा कक्ष है और इसके निर्माण कार्य में बहुत ही अचंभित बात है कि बीच में कोई भी पिलर, कोई भी पोल नहीं है और इतना बड़ा एरिया, इतना बड़ा क्षेत्रफल लिए हुए यह सभा कक्ष स्थित है। इसके अंदर भी भगवान श्री कृष्ण की कुछ झांकियां उकेरी गई हैं जो कि बहुत ही मनमोहक हैं। कृपालु जी महाराज ने जगत गुरु कृपालु परिषद के नाम से विख्यात एक वैश्विक हिंदू संगठन का गठन किया था, जिसके इस समय पांच मुख्य आश्रम पूरे विश्व में स्थापित हैं। इनमें से चार भारत में तथा एक अमेरिका में है। जेकेपी राधा माधव धाम तो संपूर्ण पश्चिम गोलार्ध, विशेषकर उत्तरी अमेरिका में सबसे विशाल हिंदू मंदिर है। रात्रिकालीन बेला पर रोशनी से आच्छादित यह मंदिर भक्तों को मंत्रमुग्ध कर देता है, भक्तों की मना स्थिति को अपनी ओर बांध लेता है। भक्तगण बरबस ही यहाँ पर कुछ देर बैठने के लिए विवश हो जाते हैं। आप दर्शन कर पा रहे हैं रोशनी से नहाए हुए इस मंदिर को, कितना अद्भुत, कितना मनमोहक लग रहा है। यहाँ से जाने की तनिक भी इच्छा नहीं हो रही है। आप विश्वास मानिए, जब आप यहाँ पर रात्रिकालीन बेला पर पहुँचेंगे तो आपका भी मन यहाँ से आने को नहीं करेगा। लेकिन व्यवस्था है कि आठ बजे आपको मंदिर परिसर से बाहर निकाल करके मंदिर परिसर को बंद कर दिया जाएगा। उसके पश्चात आप वहाँ पर नहीं रुक सकते हैं। मंदिर के बाहर आप कहीं पर भी रुक करके मंदिर का अवलोकन कर सकते हैं। आप कृपालु जी महाराज के जिन झांकियों को दिन में देखे थे, उन्हें अभी रात में देखें तो और ही मनभावन दिखता है। पूरी की पूरी मंदिर आप देखें तो रोशनी से नहाई हुई, रोशनी से आच्छादित है, जो कि भक्तों के मन को लुभा लेती है। यहाँ से आने के बाद आप इस मंदिर को भूल नहीं पाएंगे। आपके स्मृति पटल पर एक अलग ही छाप जोड़ जाएगा। यह मंदिर बहुत ही अनोखा मंदिर है। कृपालु जी महाराज के द्वारा स्थापित यह भक्ति मंदिर बहुत ही अद्भुत मंदिर है और इसी मंदिर से सटा हुआ एक आश्रम भी है, जिस आश्रम में जगत गुरु कृपालु जी महाराज के अनुयायी आकर के ठहरते हैं और भक्ति रस का आनंद लेते हैं। लेकिन इसी आश्रम की एक दुखद कड़ी भी जुड़ी हुई है। इसी मनगढ़ के आश्रम की छत से गिर करके एक दिन कृपालु जी महाराज जख्मी हुए और वे कोमा में चले गए। फोर्टिस मेमोरियल रिसर्च इंस्टीट्यूट के अनुसार पर कृपालु जी महाराज को रात के समय अस्पताल में लाया गया, जो कि गुड़गांव में स्थित अस्पताल है। छत से गिरने की वजह से कृपालु जी महाराज को ब्रेन हेमरेज हो गया था। विशेषज्ञों की टीम 24 घंटे उनकी निगरानी रख रही थी, लेकिन उनके स्वास्थ्य में कोई सुधार नहीं आया और अंततः ज्ञान के भंडार, ज्ञान के सागर, जगत गुरुत्तम kripaluji maharaj 15 नवंबर 2013 प्रातः सात बजकर के पाँच मिनट दिन शुक्रवार को हमको, आपको, हम सबको छोड़ करके इस धरती से विदा लेकर के देवलोक की ओर प्रस्थान कर गए। ओम शांति। भक्ति मंदिर के प्रवेश द्वार के ठीक सामने में एक छोटी सी दुकान है, जहां से आप राधा कृष्ण की अलग-अलग छवि वाली, अलग-अलग रूपों वाली मनमोहक मूर्तियां खरीद करके घर ले जा सकते हैं और उन्हें अपने घरों में स्थापित करके पूजन अर्चन कर सकते हैं। भक्ति मंदिर तक पहुंच की जो सड़कें हैं वे बिल्कुल स्वच्छ एवं दोनों ओर हरियाली से आच्छादित हैं। इसके अलावा इन सड़कों के किनारे जो बिजली के खंभे लगे हुए हैं उनके नीचे भी इस तरह से फुलवारी लगाई गई है। भक्ति मंदिर के ठीक सामने में ही भक्ति मंदिर उपहार नामक एक कैंटीन संचालित किया जा रहा है, जो कि भक्ति मंदिर ट्रस्ट के द्वारा ही संचालित किया जा रहा है। आप इस कैंटीन, इस उपहार केंद्र के अंदर जा कर के अपनी पसंद का कुछ भी ऑर्डर करके स्वल्पाहार कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मुख्य विशेषता यह है कि यहाँ पर सेल्फ सर्विस है। आपको काउंटर पर जा कर के टोकन लेना पड़ेगा और अपने नंबर का इंतज़ार करना होगा। जब आपका नंबर आएगा, माइक से आपको बुलाया जाएगा और आपको आपके द्वारा कटाए गए टोकन के अनुसार पर जो भी स्वल्पाहार है उसे आपके सामने प्रस्तुत किया जाएगा, लेकिन आपको अपने टेबल तक स्वयं लेकर के आना होगा।
इस कैंटीन के अंदर आपको शुद्ध शाकाहारी एवं सात्विक स्वल्पाहार ही उपलब्ध हो पाएगा। और इस कैंटीन में जब आप अंदर की ओर प्रवेश करेंगे तो आपको चहुं ओर स्वच्छता ही स्वच्छता दिखाई देगी। और आपसे भी अनुरोध है कि जब भी आप यहाँ दर्शन के लिए आएँ और इस कैंटीन के अंदर आएँ तो गंदगी न फैलाएँ, क्योंकि यहाँ पर एक स्वच्छता का प्रतीक भी है।
मंदिर के ठीक सामने में सड़क के दोनों किनारों पर विभिन्न प्रजाति के पुष्प रोपित किए गए हैं, जो कि आगंतुकों को, दर्शनार्थियों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। इस तरह से मैंने आपको उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले के ग्राम मनगढ़ में जगत गुरुत्तम kripaluji maharaj द्वारा स्थापित भक्ति मंदिर का दर्शन कराया। यदि आपको यह वीडियो, यह दर्शन अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके अवश्य बताइएगा। साथ ही इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए, जिससे कि इस वीडियो से प्रेरणा लेकर के लोग अधिक से अधिक संख्या में इस मंदिर तक आएं और इस मंदिर में आकर के भगवान श्री कृष्ण राधा के संग जो स्थापित हैं उनका दर्शन लाभ प्राप्त करें और पुण्य के भागीदार बनें। और आपसे एक विशेष अनुरोध है कि यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक अवश्य करें और साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी महोदय को ऑन कर लें, जिससे कि जब जब मेरा वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले सूचना आपको ही प्राप्त हो। अब मुझे आगे दीजिए।
जय श्री कृष्णा, राधे राधे।